नागिन mor ke Ando को निगल गई। एक बहुत ही घना जंगल था जहां सभी प्रकार के जानवर बड़े ही प्यार से रहते थे। उसी जंगल में एक मोरनी भी रहती थी। मोरनी ने कुछ अंडे दिए हुए थे। वो अपने अंडों का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती थी। कुछ ही दिनों में बच्चे अंडे से बाहर आने वाले थे। तब मोरनी सोचती है, मेरे बच्चे और बारिश का मौसम एक साथ ही आने वाला है, इसीलिए मुझे खाना इकट्ठा करके रखना होगा ताकि बारिश में मेरे बच्चों को खाने की कोई कमी ना हो। ऐसा सोचकर मोरनी अपने अंडों को झाड़ियों में छुपाकर खाना ढूंढने चली जाती है। कुछ देर बाद वहां एक नागिन आती है। उसे मोरनी के अंडों की गंध आ जाती है। तब वो कहती है, मुझे तो यहाँ अंडों की गंध आ रही है, पर अंडे कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं। कहाँ है वो अंडे? नागिन मोरनी के अंडों को ढूंढ लेती है। अंडों को देखकर वो खुश हो जाती है और कुछ अंडे खाकर वहां से चली जाती है। मोरनी खाना ढूंढकर जब वापस आती है तो अपने अंडों में से कुछ अंडे कम देखकर वो चिंतित हो जाती है। कहाँ गए मेरे अंडे? इसमें से तो कुछ अंडे कम है। इतने दिनों से संभाल कर रखा था मैंने और आज पता नहीं किसकी बुरी नजर पड़ गई मेरे अंडों पर। मोरनी रोते हुए अपने अंडों को आसपास ढूंढने लगती है, पर उसे उसके अंडे कहीं नहीं मिलते। वो थक जाती है और वापस अपने अंडों के पास आकर रोने लगती है। तभी वहां एक चूहा आता है और वो कहता है, अरे मोरनी, तुम्हारे अंडों को तो ना नागिन निगल गई। मैंने मेरे आंखों से सब कुछ देखा। मैं उसे रोकने की कोशिश करता तो वो मुझसे भी बदला लेती, इसीलिए मैं कुछ नहीं कर पाया। मुझे माफ कर देना। ये सुनते ही मोरनी फूट फूट कर रोने लगती है। चूहा मोरनी को शांत करता है और वहां से चला जाता है। मोरनी को नागिन पर बड़ा गुस्सा आता है। तब वो नागिन से मिलने उसके बिल के पास आती है। नागिन बिल के अंदर आराम कर रही थी। तब मोरनी जोर जोर से आवाज देने लगती है, नागिन बाहर निकल, आज मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। नागिन मोरनी की आवाज से बिल से बाहर आती है और कहती है, अरे मोरनी, ये गला फाड़ फाड़ कर क्यों चिल्ला रही हो? मेरी नींद खराब हो गई तुम्हारी वजह से। वाह रे वाह, मेरे अंडों को खाकर चैन की नींद ले रही है तू। मैं तुझे अब चैन से रहने नहीं दूंगी। आज तो मैं तेरा अंत करके ही रहूंगी। मोरनी नागिन पर हमला करने जाती है, पर तभी नागिन अपना फन निकालती है और गुस्से से कहती है, कुछ अंडे अभी भी बाकी है तुम्हारे, उसे तू अनाथ करना चाहती है क्या?
देख, जा यहाँ से, नहीं तो मैं तुझे डस लूंगी और तुम्हारे बाद तुम्हारे अंडे भी खा जाऊंगी। मोरनी को अपने बचे हुए अंडों का ख्याल आता है और वो अपने अंडों के पास चली जाती है। नागिन ऐसे ही सबको डराने लगती है और उनके अंडे खाने लगती है। सारे अब उससे डरने लगते हैं। एक दिन मोरनी अपने अंडों के पास परेशानी में बैठी रहती है कि तभी वहाँ कछुआ आता है और कहता है, उस नागिन ने सबको परेशान करके छोड़ा है। मोरनी, तुम कुछ करते क्यों नहीं? मैं तो मेरे अंडों के खातिर चुप हूँ। अगर नागिन को मारने का कोई रास्ता होता तो मैं कब का उसे मार देती, पर मैं मजबूर हूँ, कुछ नहीं कर सकती। तभी वह बंदर आता है और कहता है, अरे ऐसे कैसे कोई रास्ता नहीं है? सुनो मोरनी, यहाँ से दूर पर्वत पर एक जड़ी बूटी है जिसे खाते ही नागिन पत्थर की बन जाएगी। तुम एक बार उस जड़ी बूटी को लेकर आओ। पर मेरे अंडों का ख्याल कौन रखेगा? मैं हूं ना मोरनी, तुम जाओ और जड़ी बूटी लेकर आओ। मोरनी अपने अंडों को कछुए के हवाले करके पर्वत पर जड़ी बूटी लाने जाती है। जड़ी बूटी मिलते ही वो वापस जंगल आती है। तब कछुआ कहता है, अब हम एक नकली अंडा बनाते हैं और उसमें जड़ी बूटी मिक्स कर देते हैं। नागिन लालच में आकर ये अंडा खा जाएगी और हमारा काम हो जाएगा। वो दोनों मिलकर जड़ी बूटी का एक नकली अंडा बनाते हैं और नागिन के रास्ते पर रख देते हैं। नागिन खाने की तलाश में निकलती है। उसे रास्ते में वो नकली अंडा मिल जाता है। तब वो कहती है, अरे वाह, आज तो बिना मेहनत के ही अंडा मिल गया, चलो इसे खाकर आराम करती हूँ। नागिन उस नकली अंडे को निगल लेती है, पर अंडा खाते ही उसे कुछ अजीब महसूस होने लगता है। तभी वह कछुआ और मोरनी आते हैं। उसकी हालत देखने लायक थी। तब नागिन कहती है, ये क्या किया तुम दोनों ने? इस अंडे में क्या मिलाया था तुमने? देखो, मैं तो हिल भी नहीं पा रही हूँ। ऐसा कहते कहते नागिन पत्थर की बन जाती है, जिसे देखकर मोरनी राहत की सांस लेती है। इसी तरह से पाप का अंत होता है नागिन, अब ऐसे ही रहना पत्थर बनकर। कुछ ही दिनों में मोरनी के अंडों से बच्चे बाहर आते हैं और वो अपने बच्चों के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है।